हेलो नमस्कार दोस्तों, थर्टी मिनट जीएस में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ग्रेट बैरियर रीफ और इसके अलावा Corals की बात करेंगे इस वीडियो में। पूरे और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर environment से कोई एक टॉपिक पढ़ने को कहे तो Corals पढ़ के जाइए। वैज्ञानिकों ने कोरल यानी कि प्रवाल या मूंगा भी कहते हैं, उसके लावा को फ्रीज और भंडारित करने के लिए क्रायोमेस टेक्निक का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। क्रायोमेस क्या होता है? क्रायो से मतलब है अत्यधिक निम्न ताप पर, ठीक है। तो इसमें जलवायु परिवर्तन के कारण खतरे में पड़ी प्रवाल, क्रायोमेस तकनीकी से कोरल लार्वा को माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर भंडारित करने में मदद मिलती है, ठीक है। अब बात करते हैं कोरल Great Barrier Reef कहाँ पाई जाती है। तो ये जो आपको संरचना मिल रही है ऑस्ट्रेलिया में, ये पूरी Great Barrier Reef है। और ये, और यहाँ पर आप देखिए एक चीज़ दिखाते हैं आपको, आपने नाम सुना होगा ब्रिस्बेन, ये मैच होते थे ब्रिस्बेन में, ठीक है, ये ब्रिस्बेन है। तो Great Barrier Reef ऑस्ट्रेलिया के पास है, पैसिफिक ओशन में पाई जाती है और इतनी बड़ी है कि अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है और ये लगभग तीन हज़ार अलग-अलग रीफ से निर्मित है, ठीक है, Great Barrier Reef. अब आगे बढ़ते हैं। Great Barrier Reef विश्व का सबसे बड़ा बैरियर रीफ यानी कि अवरोधक रीफ है। यह ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट पर कोरल सागर में स्थित है, पैसिफिक ओशन में मान सकते हैं, उसमें एक विश्व कोरल की वजह से इसका नाम कोरल सागर। वर्ष 1981 में इसे उत्कृष्ट सार्वभौमिक महत्व के कारण इसे विश्व धरोहर स्थल 1981 में इसे विश्व धरोहर स्थल घोषित कर दिया गया। कोरल के बारे में जान लेते हैं तो कोरल अकशेरुकी प्राणी होते हैं। ये नाइडेरिया नामक रंगीन प्राणियों के विशाल समूह से संबंधित हैं। एक एक चीज इंपॉर्टेंट है, अकशेरुकी प्राणी होते हैं, नाइडेरिया नामक, अ, रंगीन प्राणियों के विशाल समूह से संबंधित हैं और प्रत्येक कोरल को पॉलिप कहा जाता है और भित्ति का निर्माण करने वाले कोरक पॉलिप्स में जूजेंथली नामक सूक्ष्म शैवाल होते हैं, ये भी याद करना है। और ये सहजीविता दिखाते हैं शैवालों के साथ साथ कोरल और शैवाल एक दूसरे के साथ सहजीविता दिखाते हैं, सहभोजिता नहीं सहजीविता। और कोरल पॉलिप्स यानी कि और शैवाल के आश्रय प्रदान करते हैं, बदले में शैवाल प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से पॉलिप्स को भोजन उपलब्ध कराता है। भारत में Coral reefs की बात कर लेते हैं तो भारत में निम्नलिखित क्षेत्रों में विशाल मूंगा चट्टानें प्राप्त होती हैं। कहाँ कहाँ पर Coral reefs? मन्नार की खाड़ी, पाक खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, पाक मतलब पाकिस्तान वाला नहीं है, पी ए एल के वाला है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप और मालवन यानी कि महाराष्ट्र। भारत में दो तरह कठोर मूंगा, सॉफ्ट मूंगा और कठोर मूंगा। तो कठोर मूंगा की लगभग 570 प्रजातियां पाई जाती हैं। इनमें से लगभग 90% प्रजातियां अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के आसपास पाई जाती हैं। ये वन्यजीव संरक्षण अधिनियम की अनुसूची एक के तहत संरक्षित हैं। और एक चीज़ बता दें, जो लक्षद्वीप है वो डेड कोरल पर स्थित, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Coral reefs का महत्व की बात करें, एक लाइन में आप समझ जाएंगे कि हम क्यों कह रहे हैं ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है और को पढ़ना भी जरूरी है और पूछना भी जरूरी है, क्योंकि पूछेंगे तभी तो आप पढ़ोगे, पढ़ोगे तो अवेयरनेस आएगी। तो यह पृथ्वी की सतह का एक परसेंट से कम साझा करते हैं, लेकिन समुद्री जीवन के 25 परसेंट को अपना आवास प्रदान करते हैं। समझ रहे हो? मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन ये है कि पृथ्वी की सतह का एक परसेंट से भी कम जगह लेते हैं और समुद्र के जीवन के जो 25 परसेंट जीव हैं उनको ये आवास प्रदान करते हैं। और इनमें जो जो हमने बताया शैवाल के नाम, जू जैंथली, जो कुछ भी है, पॉलिप्स, ये सब याद कर लेना है, इसको तो मतलब रट के फेंक दो। यह तटरेखा के लहरों और तूफानों से बचाने के लिए अवरोध उत्पन्न करेंगे। कोरल दो प्रकार के, कठोर कोरल, कोरल और मुलायम मुलायम कोरल। मुलायम कोरल इसमें ठोस कंकाल नहीं होते, इसलिए ये लचीले होते हैं। कठोर कोरल इनकी भित्ति का निर्माण करने में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। जल में कैल्शियम कार्बोनेट का उपयोग करके कठोर एवं सफ़ेद बाह्य कंकाल का निर्माण करते हैं, लेकिन होते ये अकशेरुकी। कोरल के समक्ष खतरे क्या हैं देख लीजिए। कोरल को नुकसान कैसे होता है, या प्रवाल विरंजन आपने नाम सुना होगा, कोरल ब्लीचिंग। कोरल जब मर जाता है तो सफ़ेद रंग में कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है तो रंगीन से सफ़ेद पड़ जाता है, उसी को बोलते हैं प्रवाल विरंजन या फिर कोरल ब्लीचिंग। तो महासागर में अगर अम्लीयता बढ़ेगी या महासागर में आ, बड़े पैमाने पर आ, मछली पकड़ना होगा, ब्लास्ट फिशिंग होगी, स्थलीय भागों से बाहर आकर पोषक तत्वों की अत्यधिक मात्रा होगी या अनियंत्रित प्रवाल हार्वेस्टिंग होगी तो कोरल समाप्त हो जाएंगे। देखिए कोरल की सबसे अच्छी विशेषता पता क्या है, ये मैक्सिमम वहाँ पर पाए जाते हैं आसपास क्षेत्र, मैक्सिमम वहाँ पर पाए जाते हैं तटों के समीप। दूसरी बात, इन्हें ना ज़्यादा गहराई की आवश्यकता नहीं होती है, ये भी पूछा गया क्वेश्चन। तो कोरल उथले जल में पाए जाते हैं, उथले मतलब गहरे जल में नहीं पाए जाएंगे, उथले जल में पाए जाएंगे। लवणता सामान्य होनी चाहिए, इसके साथ साथ इसमें गंदगी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, गंदगी मतलब सिल्ट वगैरह ज़्यादा नहीं गिरे, और तापमान भी आराम सत्रह से बीस के बीच में हो तो इनके लिए बहुत सुटेबल होता है। ना ज़्यादा हाई टेम्परेचर ये झेल पाते हैं, ना ज़्यादा कम टेम्परेचर ये झेल पाते हैं। ये विशेषताएं होती हैं। अगर ये पूछा भी गया एग्जाम में, इसलिए मैं बता रहा हूँ। अब आगे बात करते हैं संबंधित सुर्खियों के बारे में। ये भी इम्पोर्टेंट है, कोरल से ही संबंधित है कुछ कुछ, ये मैं इसको भी कराए दे रहा हूँ, इसके बाद ये वीडियो करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
विश्व खतरे में विश्व धरोहर स्थल की सूची, तो ये मतलब जैसे शामिल किया गया था ना तो ग्रेट बैरियर को, तो आईयूसीएन और यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर ने एक संयुक्त रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में ग्रेट बैरियर रीफ को खतरे के विश्व विरासत सूची में शामिल करने की सिफारिश की गई, सॉरी शामिल नहीं, सिफारिश की गई है। रीफ के पतन में समुद्र के जल का बढ़ता हुआ तापमान, कोरल ब्लीचिंग और crown of thorn starfish योगदान कर रहे हैं। किसी विरासत स्थल को खतरे की सूची में शामिल करने के लिए वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर विश्व विरासत कोष से तत्काल सहायता राशि आवंटित करवा सकता है। साथ ही वह उस स्थल के अंतर्राष्ट्रीय समर्थन और ध्यान आकर्षित भी करा सकता है। इसके बाद बात करें एक्रोपोरा Corals के बारे में। एक्रोपोरा इंपॉर्टेंट है, एक्रोपोरा प्रवाल। तो एक रिपोर्ट में कहा गया कि पिछले 36 वर्षों के दौरान ग्रेट बैरियर रीफ के आवरण में सबसे अधिक विस्तार हुआ है। यह विस्तार ग्रेट बैरियर रीफ के उत्तरी और मध्य भागों में दर्ज किया गया है। ग्रेट बैरियर रीफ में जो सुधार हुआ है उसमें तेजी से बढ़ने वाले एक्रोफोरा प्रवाल की बड़ी भूमिका रही है। और एक्रोफोरा प्रवाल पर्यावरणीय दबावों जैसे बढ़ते तापमान, चक्रवात, प्रदूषण आदि के प्रति असंवेदनशील होते हैं। इनको फर्क नहीं पड़ता, बोले बने रहने दो, एकदम बेशरम टाइप के होते हैं, तो ये सही है, नहीं तो ग्रेट बैरियर रीफ भी समाप्त होने लगती धीरे धीरे। ठीक है, चलिए अब बात करें ब्लैक Corals की, काला मूंगा की बात करें तो शोधकर्ताओं ने ऑस्ट्रेलिया में ब्लैक Corals की नई प्रजातियों की खोज की है। ये नई प्रजातियां ग्रेट बैरियर रीफ के तट से 2500 फीट नीचे पाई जाएंगी। देखो ऊपर होंगी तो कलर्ड होंगी क्योंकि इसमें शैवाल होंगे, शैवाल होंगे तो प्रकाश संश्लेषण करेंगे, प्रकाश संश्लेषण करेंगे तो रंग बिरंगे रहेंगे। जबकि काला मूंगा क्या है, गहराई पर ज़्यादा है, तो ये संपूर्ण विश्व के और सभी गहराइयों में पाए जाते हैं। हालांकि आमतौर पर इन्हें गहरे समुद्र के प्रवाल के रूप में माना जाता है। इनका रंग दुर्लभ ही काला होता है, बल्कि ये सफ़ेद, लाल, हरे, पीले या भूरे रंग में भी पाए जाते हैं। ये फिल्टर फीडर हैं और छोटे प्राणी प्लवकों यानी कि जू प्लैंकटन को खाते हैं। इसके बाद बात करें एजूजेंथली मूंगा के बारे में, एजूजेंथली Corals के बारे में, तो पहली बार भारतीय प्राणी सर्वेक्षण जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के जल से एजूजेंथली कोरल की चार प्रजातियों की मौजूदगी को दर्ज किया है। मूंगा की सभी चार प्रजातियां एक ही कुल फ्लेविल्डे की संबंधित हैं, फ्लेविल्डे, और दर्ज की गई चार प्रजातियां हैं Truncato flaveolum crassum, T incrustatum, T aculeatum, T irregulare. ठीक है, ये चार प्रजातियां नहीं भी याद रखेंगे तो चल जाएगा, कोई समस्या आपको होगी।
ये प्रजातियाँ पहले जापान से लेकर फिलीपींस और ऑस्ट्रेलियाई जल में पाई जाती थी। उपरोक्त प्रजातियों में से केवल टी क्रैसम टी क्रैसम को अदन की खाड़ी में और फारस की खाड़ी सहित हिंद पश्चिमी प्रशांत महासागर की सीमा के बाहर पाया गया है। एजूजेंथली मूँगा ऐसा मूँगा है जिसमें जूजेंथल नहीं होता है। ये सूर्य से नहीं बल्कि प्लवक के अलग अलग रूपों में पोषण प्राप्त करता है, यानी कि और जो जूजेंथली है वो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा निर्भर करता है, उनसे भोजन प्राप्त करता है, जबकि ये सूर्य से प्रकाश से भोजन प्राप्त नहीं करता है। इसके बाद मूंगों का यह समूह गहरे समुद्र को दर्शाते हैं। इनमें अधिकांश प्रजातियां 200 से 1000 मीटर के बीच पाई जाती हैं। उथले तटीय जल में भी कभी-कभी इसको देखा गया है। अब बात करते हैं अन्य जैव विविधता संबंधी पहलों के बारे में, तो उसकी चर्चा एक अन्य जैव विविधता संबंधी पहलें और सूचकांक के बारे में चर्चा करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।